तो आज का जो वीडियो होगा ना उसमें मैं इस गारी के थर्मोस्टेट के केस और ELBOW दोनुकोई चेंज करूँगा केस यानि कि जिस पर जो फिक्स होता है और ELBOW के बाहर से जिसमें जो होस पाइप होती यह फिक्स होती रपईस को आप चेंज करेंगे, लेकिन जो मैटल लेइन होती है, वो इंटर्नली डाइमेज होने लग जाती है, धीर देर उनले में रस्टि कोने लग जाती है कि पुरा खराब योगे तो उस वक्त मुझे मिला नहीं था तो मैंने इसमें जुगाड से कुछ दूसरा है उसको जुगाड बनाया तो वीडियो आप देख सकते हैं से पहले वाले वीडियो है तो फिलाल अब मेरेको मिलगा तो उसको मैं रिप्लेस करने से पहले जो चीज़ सिंपल ब्रेस का उसकी जैए कपडा या ब्रेस वह आप पे डिपेंट करता है ठीक तो उसको पहले पूरा क्लीन कर लेते हैं उसके बाद क्या करना है जो बॉक्स इसको निकाल देना एक टैने मिम का बोल्ट यहाँ पर होता है एक इधर पर और यहाँ पर एक पीछे क्लिप लग AH और एक ना इसमें टूट ईा तो जुगाड के बंढाकर यहाँ पर एक और इस में आपर निकल जाए गया ठीक साइट कर करने के लिए भी यहाँ पर यह लाइन दी जाती है अंन Mensch लेना यहाँ पर 3 कनेकटर लगेवर इनको निकाल लेना है और नीचे इसका से पहले आप क्या करना है यहाँ पर मैं है ज़्यादा पुरा द्यानिशन चैक कर ल हैं खथी वट ऊबनेशन नि-इसकों निकाल लेंदें तिसको निकाल लेना यहीрим हाइना तो बहुन जाए त humility करना है इसको निकाल लेना है इसके अंदर में आपको दिखांगो देखिए जो बात मैं कर रहे हैं अचानक से लीख हो ना तो इसलिए अगर पुरानी हो गई है और इसमें लगातार पानी का यूज किया गया तो इसको भी रिप्लेस करने अब उसके बात क्या करना है यह ब्र तो इनको निकाल देना है और यह ब्रैकेट भी इसके साथ निकल जाएगा एक वाय रहती है आप पर निकाल ले रहा तो क्या है इसके आगे जो होस पाई है यह मुझे निकालने पड़ेंगा यह मैं निकाल लेता हूँ अब यह इसीली बाहर निकल जाए और एक चीज और ध यह मैं निकालने के बाद आपके रेडियर का आप वहीता करें कर लेंगी तो उसको बहुत कूर लो धेना हूँ मारू को प्राने वाले में देख आप स्टेश के साथ है ये गल जाता है ठीक है तो इसमें भी सेम यहीं वा था साथ ही दो जो जैनमीन ही उसके साथ मैं गैस्किट भी लाया हूँ तो आने वाले में देखिए सेम चीज़ हुई थी वह गल या था तो उसकी वज़े से कि जुगाड बना के काम करना पर जुगाड है सक्सेसफुली है इसके बाद मैं आपको दिखाता हूं इसकी जो एलबो है वो और अंदर जो यहां पर आप देखे रहूंगा थर्मुस्टेट यह भी इसमां हाड़ी स्टिक होगी है क्योंकि वह बैठ नहीं रहा था पहली बार इसमें मैंने coolant का यूज करना था तो अब क्या करना है यहां पर जो वायर है इसका यह स्कुरू निकलना तो मुसकी लिए घीस ही जया मैं क्या करूंगा इसमें नया जो एक कर वाले ना फिर निकल वाले तो मैंने वह ही कर रहा था और इसको मैं अब कर लेता हूं क्लीन अच्छा से यह क्लीन भी हो गया और इसको दुबार से रिइस्टॉल कर लिए उससे पहले एक होस पाइप भी मेरे को चेंज करने देखिए इसमें जैसे मैं आपको बोला इसमें यूज कर रहा है तो यह जाने तो अब इसमें एक जुगाड बनाऊंगा फिलाल कि मैं आपको दिखा रहता हूं जो मैं कहता है ना कि लगातर पानी यूज करने से जो एल्बो की हालत हुई है कभी भी हो सकती है ठीक है तो यह मेरे को इसको भी मैं रिप्लेस कर रहा क्योंकि अगर यह कभी लीक करकी तो फिर खाली कूलेंड गिर जाएगा फिरो गड़े बड़ा गलत से हो जाते साथ में इसके गैस्कीड भी यह यूज नी करूंगा फिलाल के लिए कभी रख लेता है काम में आई अब आपको क्या करना ना कभी भी कोई नया पाइट होता है वहाँ पर एक मार्क दिया रहा था उसी का अपको फिट करना उसके बाद यह अल्बो फिट करने नहीं बाहर से लेकिन थोड़ा हाड़ली चाहेगी नई अल्बो थोड़ा हलके हलके इसको पूस करो यह चले जाएगी ठीक है और एक चीज और होती है ना इसमें आप चीज है यह और यहां पर जो बोलते हैं इनको ओटाइड मत करना है यह तूट गए फिर आपको पूरा स्टट चेंज करना पड़े का बड़े दिक्कत हो जाती है आप इनको टाइट करना और एक चीज और है अभी आप अगर यह कभी क्या होता ना यह टाइट करने के बाद सब स्थानले के टेमिन्य क में यहर सबस्क्राइब कुझ के लुए सब्सक्राइब को सब्सक्राइब को इसे नङता है लिए। धुकॉर सब्सक्राइब का शकिर में लगा सब्सक्राइब और यवे ने ltru कराणा ड्रैन कर अब पूराइब लगा दूँ बट नहीं करूंगा इसको मैं कट कर लेता है आप सोचिए कि नया प्रेस करोगे जितना चीह होता है नए कनेक्टर के लिए उतना ही यूज करना है बहुत अगला यह बाइप लगा रहा है आप इसका कट कर लेना है ठीक है तो यह कनेक्टर में इतना जा रहा है इसकी क्लिप लगा लेनी है ठीक है और इसको इसमें फिट कर लेना है एक साइट से तो होता है इसको फिट हो जाएगा उसके बाद जो क्लिप है वो टाइट कर लेनी अच्छे से ठीक है यह टाइट हो इसका भी जो क्लिप वो टाइट हो जाएगी यह परफेक्ट्री टाइट होगा बट अभी इसका लिके चेक करना है वो लास्ट में करेंगे पानी डाल, कुलेंट डालने के बाइट है तो यह सारा गाम यहाँ पर हो गया यह भी चेक करनी है यह वह एक चीज और है इसमें करने के बाद ही में चीज स्टार्ट होती है क्योंगी रेखिए ऐसा होता ना कूलन फिल कर लेना इसमें ठीक और कूलन एक दम से पूरा जाता नहीं है तो आप रेडियेटर के ऊसको दबाएंगे न तो वह बाद जाएगा या पर गाली स्टार्ट करना उसके बाद इसको कूल तो उसको आपको धिहान से टाइट करना तेखिए इसमें आपको चैक कर ले या कोई लीकेस तो नहीं तो ऑच्छे से उसको बिखिए गज़ा अगर आप भरार है प्छा्र मेरा नहीं यह चाला लेना है ठीक है चलाने है पर बहुत जादा ज़रूरी है क्योंकि अगर कोई लीकेज होगा तो अभी आपको दिख जागा अधर वाटर टेंपरिचर सेंसर अगर खराब हो जाता कभी भी हो जाता है अगर वाटर लेना है तो अगर वह तो आपको सामने देख जाएगा और एक चीज और होती है अगर आप जैसे आपने आप टेंपर्टर सेंसर चेंज किया ना तो इसकी वज़े से एक चांस रहता है कि आपकी गाड़ी के मीटर पे चैक इंजन लाइट आ सकती है अगर आती है तो उसको आपको गया करना एक बैटरी का तार निकाल लेना दुबार से इंस्टॉल कर लेना ठीक है वो लाइट चले जाती है अगर आती है तो ठीक है नॉर्मल सी चीज़ें आने के चांसे रहते हैं तो और कुछ नहीं करना गाड़ी स्टार्ट करके देख लिए थोड़ी तो यह काम अभी के परफेक्टली हो गया तो आई होब आपको वीडियो पसंद आएगी तो मिलता नेक्स वीडियो के से और टाप एकिसान तब तक लिए भाई टेक क्यार